आप अगर चाब देना आपके बच्चों के अंदर ये एटिचूड आ जाए वो पढ़ाई अच्छी करें जो काम है वो फॉरण करें उनके दर सुस्ती ना आए उनको बच्चपन से आदर डाले फॉरण नमाज पढ़ते हैं और उसको उनके लिए फिर वही बात कोंगी प्लै खेलो अजान होने वाली फिरका पांच मिनट रहें तो मिनट रहें चलो बंद करते हैं बड़े अराम से पीछे से जडा के प्लाग उतार दिया बच्चा गया नए नो मेरा प्यारा बच्चा गले से लगाया उसको गसीरते वे ले लेगे चलो आफ़ो करते हैं जल्दी से न तुर आपको नजर आँ एक बच्चा है जो कर टाइम पर पढ़ता ही यह नहीं अब आपने बाकी फेक्टर्स को स्ट्रांग करा नहीं जमारत करने को स्टॉन करने उससे और जनसी होगी उससे भी फौराण नमाज कर ना यह से इंग पर लगज पढ़ने की आप जो खुद क आप देखें बच्चों में ये चीज़ आईगी बल्के इसमें एक ये टिप है कि सूरज निकल गया तो फजर की नमाज नियुक्ती तो बच्चों को ये कहा जा सकता है कि सूरज निकल ने माले है हम बर्ट से कंपिटिशन गाज़कर शुरू हो गया हमने उनसे चैलेंज लेना है उनसे पहले करना है ये काम मैं आपकों पर दूंगी यहां पर एक बुक थी माई ब्रेव प्रेव को मैं फर्स्टे लेखें कि मास्टन में अबिटा साइपाइम आगे इसके पुक की हातर जाए रहा ताइम में मोबाल पर अलार्म लगाएगा और सबदस्ती कहते कि उठे नवार रहा है है कि हैबिट लूप को यूज करने बच्चे आपके हूंवक मामा ये तो चार दिन बाद कराना है अब क्या होगा जब वो दिन आएगा उसे तीन हूंवक और होंगे हम बच्चों को डांटते हैं तुमने क्यों नहीं उस दिन पढ़ा तुमने क्यों आखरी वकित के लिए उस दिन हमने कुछी पोस्पोन कराया नहीं आज ही करके बैग में डाल के रखी देर एंड एंड एक चीज होती है नेशर जो क्लैश करती है यह उस चीज को कैसा कवर करें के नेशर यह मतलब आप एंचीज के लिए तर लेंगे उसके लिए आपको अपने बच्चों के एक् अपने बच्चों में आटमेटिकली आनी शुरू हो जाती है फिर इसके बाद यह है कि नमाज को तबज्यों से पढ़ना तेके ना इरिटेट हुआ करें एक तो बच्चे इतना तंग करते हैं नमाज नहीं बढ़ी जाती है करने दें आप पुरसुकून नमाज पढ़ें आ आप नमाज पढ़के कहते हैं नमाज भी नहीं तुम लोग सुकून से पढ़ने देते हैं यह नहीं कहना बच्चों को आपने शो करना है वस्ताइनों बस्बर वस्सला कि जो नमाज है मुझे सबर सिखा रही है मेरे ने ठेहराओ है बच्चा इंप्रेस हो आपकी नमाज से ने तो बच्चे कहते हैं कि यह माँ ने तो नमाज हमारे लिए एक मुश्किल बना दी ऐसी आहदी सुनाना नमाज से रही है आपको नमाज नवी के बुक में मिलेंगे जिससे अल्ला की मुहबत बढ़े हैं हम अल्ला से बात करते हैं हम अपने रब के लिए यह खास फिर इसके बाद मस्जद किया था मस्जद में शौक से जाना मस्जद को साफ सुत्रा रखना मस्जद में जाते हैं दाया पाउं अंदर डालना और जब दाया पाउं अंदर रखते हैं तो दौा पढ़ना अल्ला हम अफ्ताह ली अबवाबा रहमतिक यह बच्चों को दौा सिखाना फिर इसके बाद जब बच्चे मस्जिद से बाहर आ रहे हैं तो बायां पाउं बाहर निकालना उसका दूआ पढ़ना अल्लाहुमाहिमी असरुगा मिन फजलिक मस्जिद में हमोशी अब ये कैसे होगा आपको अपने बच्चों को कुछ मैनर सिखाने होगे एज अप्रॉप्रियेट मैनर सिखाने होगे साथ साल की उमर से थोड़ी देर के लिए किसी छोटी नमाज के लिए हस्बंड के साथ भेचना होगा बच्च आएं कि बच्चे आएंगे तो सिखेंगे आपको जरूर ऐसी मस्जिद मिल जाएंगे ऐसे महौल मिलेंगे हमारा काम है ये महौल क्रियेट करना हमने अपने बच्चों के अंदर ठहराओ भी पैता किया हमने सिर्फ उनको घूरना सीख घूरा और चुप करवाया तो जहां बच्चा पर घूरी नहीं लगती तो बच्चा पर बिहेव उस तरह नहीं करता बच्चों के अंदर ऐसी टेक्नीक से ऐसे तरीकों से खहराओ लाएं कि उनको ये अदब एतराम आए कि हमने किसी मजलिस में कैसे बिहेव करना होता है और क्या काम कहां करना कहां करना आज के टॉपिक में जुम्मे के अदाब भी बच्चों को बताएगे हैं सुरह जुम्मा बच्चों को दिखाएं सुरह जुम्मा की तफसीर आप सुनें और फिर आप उसके मताबिक बच्चों को बताएं कि जुम्मे के दिन खास वा पर घुसल करना जुम्मे के बारे में एक हदी बनाएगे और उसे दिन क्यामत भी काइम होगी वुजू करना सफाई करना नहाना धोना जुम्मे का इhtमाम करना और जुम्मे के लिए जो नमाज के लिए जाए खुत्बा सुनना सुरत काहस पढ़ना दुरूज शरीप बहुत जादा पढ़ना और आप बच्चों को पढ़त पर्क है ग्राउंड है मां बच्चे सब खेलते हैं आप ने नमाज का जो वक्त आएगा नासर की नमाज आएगी अमगरिब की नमाज आएगी उससे पहले आ जाना या नमाज पढ़ लिनी है जब वो आया तो आप आप आवाजें देती रही वो नहीं आया तो अब इसका मत और हम खेलें आपको अमी ने बता के भेजा एगा थार से के नमाज पढ़नी है अब आपके फ्रेंग खेल रहे हैं और आप उनसे का तुरो नमाज पढ़ें और वो करतें नहीं नहीं छोड़ो अगली दफाप पढ़ लेना अब आप उसको कैसे हैंडल करें और आप उनके स सही पढ़ें और उनको दावत पी सही तरह देने वाड़ें यह रोल प्ले करवाने से आप देखें कि बच्चों को कितना फरक पढ़ना शुरू होगा इसी तरह से बच्चों को आप इस तरह करवा सकते हैं चलो इमेजिन करो कि हम मस्जिद में गए हैं अच्छा और मैंने जूटे उतार केदर साइड पे रागियो और मेरा ञेरे असे बाते करने में वह दिल जा रहा है मैं तो मैं कर लो उसे बाते हैं अब और बच्चों के साथ चोड़े competition घर में क्योंकि क्या होता है बच्चे हमारे पास आते हैं they want us to engage them in something हमें भी समझ आ रहे थी कि हम क्या को तो अल्ला साला से दौा है कि अल्ला तोफीक अता फर्माए कि हम अपना फर्स बेतरी तोर पे अदा कर सकें और बच्चों को अच्छे तरीके से नमाज सिखा सकें उको महबद दिला सकें नमाज की नमाज हमारी और हमारे बच्चों की आँखों की धंड़क बनी है सुभानक अल्लाहुमा बाभी हम्दी का मेश्यदू लाई लाह इलांता नस्ताफिरू का बनतूभ इले अस्सलाम अल्यकूम रह्मत ल्लाहिए बर्स